मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आए और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे important question की वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan नगर पालिका अधिनियम 2009 को संपूर्ण राज्य में कब प्रभावी किया गया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन, आप लोग याद कर लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि Rajasthan नगर पालिका अधिनियम 2009 को संपूर्ण राज्य में कब प्रभावी किया गया था। तो 15/9/2009 को, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं, राजश्री वाटिका Rajasthan के किस जिले में निर्मित की गई है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि Rajasthan के किस जिले में राजश्री वाटिका का निर्माण किया गया है, तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा, कोटा के अंदर। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं, Rajasthan में जनवरी 2016 में किस जिला कलेक्टर ने चरण पादुका योजना चलाई थी? Rajasthan के अंदर चरण पादुका योजना बहुत फे-, फेमस रही है और एक जिला कलेक्टर के द्वारा ये योजना चलाई गई है। तो जनवरी 2016 में इसकी शुरुआत की गई थी किस जिला कलेक्टर के द्वारा? तो जालोर के, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 4 की बात करें, Rajasthan राज्य में पाई जाने वाली मिट्टियों में से सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? बहुत अच्छा क्वेश्चन, आप लोग उत्तर जरूर बताइएगा और वीडियो के अंत में ईमानदारी से बताना कि 25 में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कमेंट कीजिएगा। तो Rajasthan के अंदर सबसे उपजाऊ मिट्टी है वो जलोढ़ मिट्टी है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 5 की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई कौन से क्षेत्र में होती है? Rajasthan के अंदर तालाबों के द्वारा सबसे ज़्यादा जो सिंचाई है वो किस भाग के अंदर होती है? तो दक्षिणी भाग में, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 6 की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य के सर्वाधिक क्षेत्र में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? Rajasthan राज्य के सर्वाधिक क्षेत्र में बोई जाने वाली फसल है बाजरा, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 7 की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य का नागपुर किस जिले को कहा जाता है? Rajasthan राज्य का जो नागपुर है वो किस जिले को कहा जाता है? तो झालावाड़ को, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 8 की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य के किस जिले के सर्वाधिक क्षेत्र में कच्छारी मिट्टी पाई जाती है? इनमें से Rajasthan के किस जिले के सर्वाधिक क्षेत्र में कच्छारी मिट्टी पाई जाती है? तो धौलपुर में, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में गेप सागर किस जिले के अंदर है? Rajasthan के अंदर गेप सागर जो कि किस जिले के अंदर है? तो डूंगरपुर के अंदर है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, Rajasthan राज्य का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? Rajasthan का मैनचेस्टर जो कि किस सिटी को कहा जाता है? तो भीलवाड़ा को। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan राज्य का कौन सा बांध मिट्टी से बना हुआ है? Rajasthan राज्य का कौन सा बांध है जो कि मिट्टी से निर्मित है? तो पांचना बांध, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan राज्य में घंटियों का शहर या सिटी ऑफ वेल्स किस शहर को कहा जाता है? घंटियों का शहर जो कि झालरा पाटन को जो है घंटियों का शहर या फिर सिटी ऑफ वेल्स कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में खंडीन कृषि कहाँ पे की जाती है? Rajasthan के अंदर खंडीन कृषि जो कि किस जिले में की जाती है? अच्छा क्वेश्चन आप लोग उत्तर बताना और वीडियो के अंत में आप सभी से एक important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर बताइएगा। और Rajasthan जीके के ऐसे important question की वीडियो पाना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन बनी है उसको भी दबा लेना। तो खंडीन कृषि जो कि बाड़मेर में की जाती है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य का अन्न भंडार किस जिले को कहा जाता है? Rajasthan का अन्न भंडार जो कि गंगानगर को कहा जाता है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, Rajasthan राज्य में स्थायी जल की उपलब्धता किस नदी में सर्वाधिक होती है? Rajasthan राज्य में स्थायी जल की जो उपलब्धता वो किस नदी में सर्वाधिक होती है? तो चंबल नदी में, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, Rajasthan राज्य का स्वर्ण नगरी किस शहर को कहा जाता है? Rajasthan का स्वर्ण नगरी जो कि जैसलमेर को कहा जाता है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। जैसलमेर को Rajasthan का स्वर्ण नगरी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में भूरी रेतीली मिट्टी में किस तत्व की अधिकता पाई जाती है? Rajasthan के अंदर भूरी रेतीली मिट्टी में किस तत्व की अधिकता पाई जाती है? तो फास्फेट की, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, Rajasthan राज्य में सौ द्वीपों का शहर किस शहर को कहा जाता है? सौ द्वीपों का शहर जो कि बांसवाड़ा को कहा जाता है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, Rajasthan राज्य का वह जिला जो इसबगोल, जीरा और टमाटर की उपज के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध है। Rajasthan का कौन सा ऐसा जिला है जो कि इसबगोल, जीरा और टमाटर इन तीनों की उपज के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है, जो कि जालोर है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। सीधा सा एग्जाम में बनेगा कि इसबगोल जो सर्वाधिक उत्पादन में कौन सा जिला है या फिर जीरा टमाटर में, तो जालोर इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में आदिवासियों का शहर जो कि किस सिटी को कहा जाता है? देखिए आदिवासियों का शहर है जो कि किस सिटी को कहा जाता है, तो बांसवाड़ा को, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य पुष्प रोहिड़ा का वैज्ञानिक नाम आपसे पूछा गया है। देखिए रोहिड़ा का वैज्ञानिक नाम, खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम ये कई बार एग्जाम में बन चुका है। तो यहाँ पे हम बात करें रोहिड़ा का वैज्ञानिक नाम है टेकोमेला उंडुलेता, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य का स्कॉटलैंड किस शहर को कहा जाता है? स्कॉटलैंड एग्जाम में प्रश्न बन चुका है कि Rajasthan का स्कॉटलैंड किसे कहा जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो किसको? अलवर को, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, Rajasthan राज्य में कांतली नदी का उद्गम स्थल किस स्थान पे है? कांतली नदी का उद्गम स्थल जो है खंडेला की पहाड़ियाँ, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। चिड़ियाटो की पहाड़ियाँ कौन सी नदी का है बताइएगा, देखते हैं कितने बच्चे सही दे पाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, Rajasthan राज्य में कच्छारी मिट्टी किन किन जिलों में पाई जाती है? Rajasthan के अंदर कच्छारी मिट्टी जो है किन किन जिलों में पाई जाती है? तो एक तो टोंक हो गया, दूसरा भरतपुर है और एक धौलपुर भी है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, भरतपुर हो गया, धौलपुर हो गया, टोंक हो गया। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में मेजा बांध का निर्माण किस नदी पे हुआ है? मेजा बांध का जो निर्माण है वो Rajasthan के किस नदी में हुआ? तो कोठारी नदी पे, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक important question पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। अगर आपको उत्तर नहीं पता तो भी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। निम्न में से Rajasthan का हवेलियों या झरोखों का शहर किस शहर को कहा जाता है? Rajasthan की हवेलियों का शहर या फिर झरोखों का शहर किस शहर को कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, जैसलमेर हो गया, राजसमंद हो गया, भरतपुर हो गया, बांसवाड़ा हो गया। सही उत्तर आप लोग कमेंट में बताइएगा और ये भी बताना कि पच्चीस में से आपके कितने से ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेके कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और रोजाना Rajasthan GK के ऐसे important question की वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और thank you, best of luck, bye bye.